रोज वाली बोरिंग एग करी से हटके Unique और Different Style में Egg Recipes ट्राई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपके लिए चार अलग अलग नई और Different Style की Egg Recipe शेयर की है। इसमें मैंने Egg Recipes को बहुत ही अलग तरीके से बनाई है, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तो है ही, Unique और डिफरेंट भी है। दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देखें, तभी आपको मिलेगी चार Different Style की unique and different egg recipes, जिसे आप वीकेंड्स में ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी।
हाय एवरीवन, मैं हूं सुनीता, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Sony's Kitchen.
सबसे पहले हम मसाला पीस कर तैयार कर लेते हैं। एक छोटी मिक्सर जार में आधा इंच का कटा हुआ अदरक ले ले और एक मीडियम साइज़ की लहसुन की सारी कलियों को छील करके इसमें डाल दे। अब इसी के साथ चार से पाँच हरी मिर्च मैं ले रही हूँ, आप इसकी क्वांटिटी चाहे तो कम कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच नारियल का बुरादा मैं डाल रही हूँ, आप चाहे तो सूखा खोबरा काट के भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी धनिया के पत्ते डालेंगे और जितनी ज़रूरत होगी उतनी पानी डालकर एक स्मूथ सा मसाला पीसकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही बेसिक और सिंपल मसालों के साथ आज की अंडा करी हम बना रहे हैं। मसाला पीस चुका है, इसे अभी के लिए साइड में रखते हैं। अब हम एक पैन ले लेंगे, फ्लेम को ऑन कर दे और इसमें दो से तीन बड़े चम्मच तेल ले लें। दो कटे हुए प्याज डालेंगे। आज की अंडा करी में हम कोई भी खड़े मसाले नहीं डाल रहे हैं, ना ही हम इसमें जीरा डालेंगे। सीधा हम इसमें प्याज डालेंगे बारीक कटा हुआ। दो बड़े साइज़ की प्याज है जिसे बिल्कुल फाइनली चॉप किया है। प्याज को बारीक काट कर लेने से ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है, टेक्सचर है, वो बहुत अच्छी आएगी। प्याज को मीडियम फ्लेम पे अच्छे सुनहरी कलर में आने तक भून ले। देखिए इस तरीके से। अब पिसे हुए मसाला इसमें डाल देंगे और इस मसाले को मीडियम फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए हम भून लेंगे। चलाते हुए इसे भूनें जब तक इसकी कलर बिल्कुल चेंज ना हो जाए, सारी मसालों की जो कच्चापन है वो ना निकल जाए। अब देखिए मसालों की कलर चेंज हो गई है और ये दानेदार सी होने लगी है। अब हम फ्लेम को लो पे करके इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच तीखा लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिरी का पाउडर डालेंगे। मैंने वाइट पेपर पाउडर डाला है, मेरे पास काली मिरी का पाउडर नहीं है। अब सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। आधे मिनट के लिए मसालों को भून लेंगे। ज़्यादा देर मसाले भूनने से मसाले जल सकते हैं। फ्लेम हाई पे ना करें, लो फ्लेम पे ही मसालों को भुनें। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। मैंने दो टमाटर लिए हैं और टमाटर को पीस लिए हैं। टमाटर का प्यूरी हम इसमें अभी ऐड करेंगे।
अब टमाटर डालते ही इसमें स्वाद अनुसार नमक भी डाल दे और अच्छी तरीके से मसालों के साथ इसे मिक्स कर ले। लगभग एक से दो मिनट के लिए टमाटर के साथ मसालों को हम पका लेंगे। फ्लेम को अभी मैंने मीडियम पे किया हुआ है। मीडियम फ्लेम पे मैं चलाते हुए कंटिन्यूसली मसालों को पका रही हूँ। आप मसालों को छोड़ करके फ्लेम को तेज करके रखेंगे तो मसाले जल जाएंगे, इसीलिए चलाते हुए इसे पकाएं। अब इसे ढक करके तीन मिनट के लिए हम पका लेंगे, जिससे मसाले अच्छे से पककर तेल इसमें से अलग हो जाएगी। देखिए मसालों में से तेल अलग हो गई है और मसालों की कंसिस्टेंसी देखिए बिल्कुल दानेदार सी दिख रही है। ये कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अब इसमें हम डाल देंगे डेढ़ छोटे चम्मच चिकन मसाला पाउडर। चिकन मसाला पाउडर डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप चिकन मसाला ही डालें हो सके तो। अब अच्छे से मिक्स करके इसमें डालेंगे हम गर्म पानी। कभी भी ठंडा पानी ना डालें, इसमें गर्म पानी डालें। तो पानी अपने हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा पतला ना करें, थोड़ा सा थिक रहेगा तो टेस्ट अच्छा आएगा। देखिए मैंने लगभग एक ग्लास पानी डाला है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इस ग्रेवी को लो फ्लेम पे पकने देते हैं। और चलिए मैं आपको बताती हूँ इस ग्रेवी में अंडा हमें किस तरीके से डालनी है। आप लीजिए एक छोटी सी कटोरी और अंडा। अंडे को फोड़कर कटोरी में धीरे से डालें। रुकिए रुकिए, इस तरीके से हमें अंडे को डालनी है जैसे इसकी योक बिल्कुल खुले ना। जैसे हम एक पोच बनाते हैं, बिल्कुल इसकी योक नहीं खुलनी चाहिए। देखिए इस तरीके से। अब इस कटोरी को लीजिए और देखिए ग्रेवी पक चुकी है। धीरे से कटोरी को बिल्कुल पैन में टच करते हुए हमें अंडे को डालनी है। इस समय आपकी फ्लेम बिल्कुल लो पे होनी चाहिए। फ्लेम बिल्कुल तेज़ ना करें, नहीं तो अंडे ग्रेवी में बिखर जाएंगे। लो फ्लेम पे अंडे को ऐसे धीरे से डालें। अंडे को फोड़ते समय आप अगर जल्दबाजी करेंगे तो अंडे की योक खुल जाएगी। देखिए जो कि मैंने अभी-अभी किया है। तो आप चाहे तो अंडे को डायरेक्ट पैन के ऊपर फोड़ करके धीरे से डाल सकते, लेकिन जो बिगनर्स है उनके लिए ये प्रोसेस सही है। कटोरी में पहले अंडे को फोड़ दीजिए, फिर धीरे से करके पैन में डाल दीजिए। अभी बिल्कुल नहीं चलानी है, टच नहीं करनी है, जस्ट ढक दीजिए। लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए इसे पकने दें। पाँच मिनट जब पक जाएगी ना, ये अपने शेप में आ जाएगी, यानी कि अपने शेप को होल्ड कर लेगी।
चाहे तो आप पलट सकते हैं, क्योंकि बहुत लोगों की ये डाउट होती है कि इसमें अंडे का कच्चा स्मेल आएगा, अंडा नहीं पकेगा। तो आपके लिए मैं इसे पलट करके भी दिखा रही हूँ। देखिए नहीं बिखरता है और अपनी शेप में ही होती है। और सच मानी ये अंडा करी बहुत ही टेस्टी लगती है, अंडा बहुत ही सॉफ्ट लगता है इस करी में। मैं तो कभी भी इसको नहीं पलटती हूँ, मैं आपके लिए पलट कर दिखा रही हूँ। देखिए ये अपनी शेप में ही है। मैं देखिए ये दो अंडे को नहीं पलटूंगी, मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है। फाइनली थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता डालकर फ्लेम को ऑफ कर दे। ऑफ करने के बाद तुरंत सर्व ना करें, इसमें फ्लेवर्स आने दीजिए, अच्छे से ढक दीजिए, दो मिनट छोड़ दीजिए फ्लेम को ऑफ करके, फिर सर्व करें। देखिए कितनी सुंदर, कितनी टेस्टी अंडा करी है ये, और बनाना बहुत आसान है, बहुत ही कम मसालों के साथ, बेसिक मसालों के साथ बनती है, लेकिन इतनी टेस्टी बनती है ना, बच्चे भी बहुत ही चाव से खाते हैं।
ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को और इस वीडियो को लाइक नहीं किया है अभी तक तो लाइक भी कर दीजिए। चलिए अब हम बनाते हैं हमारी दूसरी एग करी, बिहार की स्पेशल आलू वाली एग करी कुकर में बनाएंगे।
सबसे पहले एक बाउल में एक अंडा फोड़ कर ले, एक चौथाई छोटी चम्मच नमक डालें, एक बड़ा चम्मच मैदा या फिर कॉर्नफ्लावर डालें। अच्छे से इसे मिक्स कर ले और फिर दो कटे हुए आलू डालकर फिर से मिक्स करें। आलू को अंडे के साथ थोड़ी देर ऐसे ही रहने दें। बिहार स्टाइल की अंडा करी में आलू डालते हैं, लेकिन अंडे के साथ ऐसे मिक्स करके नहीं। ये मैं मेरे तरफ से ये स्टेप ऐड कर रही हूँ। अब आगे एक पैन में ले रही हूँ। मैंने देखिए अंडे ऑलरेडी उबाल कर रखे हैं, आपने नहीं उबाले हैं तो अंडे उबाल लीजिए। पैन में एक कलची सरसों का तेल लिया है मैंने। सरसों का तेल मैंने ऑलरेडी जला कर रखा था। अभी थोड़ी सी गर्म होने पे मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला और उबाले हुए अंडे। अंडों में कट ज़रूर लगा ले, इससे अंडे तेल में जाकर स्प्लटर नहीं करेंगे, यानी कि फूटेंगे नहीं। अब अंडों को मीडियम फ्लेम पे हमें फ्राई करना है। अंडे पहले थोड़ी देर फ्राई करने के बाद आप इसमें नमक और कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालें। पहले ही आप नमक और कश्मीरी रेड चिली डाल देंगे ना तो ये तेल में जलने लगते हैं, जिसकी वजह से तेल का कलर ख़राब हो जाता है। तो देखिए अभी लास्ट में मैंने कश्मीरी रेड चिली ऐड किया है। बहुत ही सुंदर सुनहरी रंग आ चुकी है अंडों में। चलिए इन्हें निकाल कर एक प्लेट में रख देते हैं। अब जो ये तेल बचा है इसी में मैरिनेट किया हुआ आलू को भी फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे आलू को हमें फ्राई करना है ताकि जो अंडा है इसमें वो जले ना। बीच बीच में चलाते रहे। जैसे ही हम इसको चलाएंगे ना, जो अंडा है वो स्क्रम्बल हो जाएगा, भुर्जी जैसी बन जाएगी। लेकिन आलू के साथ अंडा जो है हमने मैरिनेट करके रखा था, जिस वजह से आलू में पूरा अंडे का फ्लेवर आएगा, ये ग्रेवी में फिर पकेगी भी। तो अंडा करी में इस आलू का टेस्ट बहुत अमेजिंग आने वाली है। अब देखिए आलू फ्राई हो चुका है, इन्हें निकाल लेंगे।
और फिर अब हमें कुकर ले लेना है क्योंकि आगे की प्रोसेस हम कुकर में करने वाले हैं। तो इसे मैं हटा देती हूँ। अब फिर से कुकर में एक कलची तेल ले ले। तेल के गर्म होने पे कुछ खड़े मसालों का तड़का लगानी है। खड़े मसालों में एक छोटी चम्मच जीरा, दो छोटी इलायची, कुछ दालचीनी के छोटे टुकड़े, आठ से दस काली मिर्च लिया है, दो तेज़पत्ता। बहुत ही सिंपल मसाले लिए हैं जो कि सबके घर में अवेलेबल होती है। साथ में दो सूखे लाल मिर्च भी ज़रूर डाल दे। अभी मसालों को थोड़ी देर के लिए भून ले। फिर हम इसमें डाल देंगे दो साबुत लहसुन। ये दो साबुत लहसुन को पहले से धोकर फ़ैन के नीचे सुखा कर रखें और फिर तेल में अच्छे से इसे फ्राई करना है हमें। इससे फ्लेवर बहुत अच्छी आएगी और ये लहसुन को बाद में आप खा सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है पककर। और एक लहसुन को मैंने छील कर रखा था, ये मैंने ऐड किया है। आधा इंच का अदरक है जिसे मैंने कद्दूकस करके रखा था। बिहार स्टाइल की कोई भी ग्रेवी हो, उसमें आप अदरक लहसुन को पीसेंगे नहीं, या तो आप कूट कर डालेंगे या कद्दूकस करके डालेंगे, या तो फिर जैसे मैंने डाला है, लहसुन को साबुत डाल दीजिए, अदरक को कद्दूकस कर लीजिए। अब यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के प्याज है जिसे मैंने पतले पतले काट कर रखे हैं। प्याज को डालकर मीडियम फ्लेम पे तब तक भुनेंगे जब तक प्याज में एक बहुत अच्छी सी गोल्डन कलर ना आ जाए, प्याज झुलस ना जाए, यानी कि प्याज सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए प्याज झुलस गई ना, अब कलर भी बहुत अच्छा है, अच्छी सुनहरी रंग आ गई है। अब हम फ्लेम को लो पे करके इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच भरकर मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। आप लाल मिर्च की क्वांटिटी कम करना चाहे कर सकते हैं। इस समय तेल में हल्दी और लाल मिर्च पाउडर भुनने से कलर बहुत अच्छा आएगी ग्रेवी की, लेकिन लो फ्लेम पे ही हल्दी लाल मिर्च पाउडर आप डालें, नहीं तो ये जल जाएंगे, बहुत जल्दी जल जाएंगे। बस एक बार मिलाकर इसमें मैं दो टमाटर डाल रही हूँ। अगर आपके घर में ग्रेवी में टमाटर पसंद करते हो तब भी डालें, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि अच्छी क्वांटिटी में हमने इसमें प्याज डाला है। ग्रेवी आपकी उतनी ही थिक बनेगी, ग्रेवी में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। टमाटर के टेस्ट पसंद हो तभी डालें। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, क्योंकि टमाटर डालते जैसे आप नमक डालते हैं टमाटर गल जाती है, सारे मसाले भी सॉफ्ट हो जाते हैं, पक जाते हैं अच्छे से। फिर मैं इसमें धनिया पत्ता काट कर डाल रही हूँ डंठल के समेत। आप सिर्फ डंठल को काट करके डाल सकते हैं, मेरे पास वो डंडी कम थी तो मैंने पत्ते के साथ ही डाल दिए है। इस समय ये धनिया डालने से फ्लेवर बहुत अच्छी आएगी। अब क्योंकि हमने लहसुन की कलियों को साबुत डाला है, इतने बड़े बड़े काट कर टमाटर डाले हैं, सारे मसालों को हमें अच्छे से गलानी है। एक चौथाई कप मैंने इसमें पानी इसीलिए डाला है। एक छोटा चम्मच भरकर धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिला लेंगे। देखिए अभी तक मैंने फ्लेम को लो पे ही रखा है। अब बस हम क्या करेंगे ना, फ्लेम को मीडियम पे करेंगे। कुकर का ढक्कन बंद करके इसमें तीन विज़ल आने तक वेट करेंगे। तीन विज़ल के बाद कुकर को अपने आप ठंडा होने दें, फिर चेक करें विज़ल उठाकर और फिर खोलें।
अब आप देख सकते हैं मसाले कितने अच्छे से गल गई है। बस आपको इस तरीके से स्मैश करना है। ऐसे करने से ये एक ग्रेवी के फॉर्म में आ जाएगी। जो लहसुन है, प्याज, टमाटर सब कुछ स्मैश हो जाएगी। देखिए, जो बच्चे हॉस्टल में रहते हैं, जो बैचलर्स है, जिनके पास मिक्सर ग्राइंडर नहीं है, उन सब के लिए एक परफेक्ट रेसिपी है। किसी भी चीज़ को इसमें आपको पीसने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी ग्रेवी बहुत ही रिच बनेगी। इस तरीके से अच्छे से आप जब स्मैश कर लेंगे, आपको मिलेगी कुछ इस तरह की ग्रेवी। मैंने फिर से फ्लेम को ऑन कर दिया है। देखिए, मैंने एक सिलिकॉन स्पैचुला से इसे स्मैश किया है। अच्छे से पक गई थी ना, बहुत अच्छे से ये मिक्स हो गई है। अब हम क्या करेंगे ना, ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। पानी आप देखिए अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे अगर आपको राइस के साथ खानी है, थोड़ा आप ग्रेवी की कंसिस्टेंसी पतली कर सकते हैं। अगर आपको रोटी के साथ सर्व करनी है, थोड़ा ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को थिक कर सकते हैं। अब बस इसमें दो छोटे चम्मच चिकन मसाला डालकर मिला लेंगे। अब कभी भी कोई भी अंडा करी बनाते हो, उसमें चिकन मसाला ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत अच्छी आती है। और फिर जो हमने आलू को फ्राई किए थे ना अंडे के साथ, वो डालेंगे पहले। अब हम उबले हुए अंडे अभी नहीं डालेंगे, उबले हुए अंडे हम बाद में डालेंगे। पहले ये आलू को थोड़ा सा पक जाने दें। अगर अंडे उबालने के बाद ज़्यादा देर हम पकाते हैं तो अंडे जो है रबर जैसी हो जाती है, इसीलिए पहले आलू पका लेते हैं। चार मिनट लगभग आलू को पकाने के बाद आलू जो है सेवेंटी एटी परसेंट कुक हो जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी फ्राई किया हुआ आलू है ना। देखिए आलू सॉफ्ट हो गई है। अब हम उबाले हुए अंडे डालेंगे और अब हमें अंडों को ग्रेवी के साथ पकानी है सिर्फ पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे। पाँच मिनट के लिए अंडे को पकाने के बाद ढक्कन बंद रहने दे, इसे नहीं खोलना है, बस फ्लेम को ऑफ करके तीन चार मिनट इसे छोड़ दे। फिर देखिए कितनी सुंदर अंडा करी बनकर तैयार हुआ है। जस्ट फाइनली थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता डालें और इसे सर्व कर सकते हैं आप। आलू देखिए कितने मज़े की लग रही है, बिल्कुल सॉफ्ट और अंदर तक अंडे की फ्लेवर आएगी आपको इसमें।
तो आप भी बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मुझे तो ये बहुत अच्छी लगती है, आप ज़रूर ट्राई करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए अब हम बनाते हैं हमारी तीसरी Egg Recipes.
अंडा करी बहुत आसान और बहुत ही टेस्टी डिश है, लेकिन कुछ लोगों की कंप्लेंट्स है कि अंडा करी के अंडे के अंदर कोई फ्लेवर्स नहीं होती, या फिर जिनको रोज़ की अंडा करी से कुछ अलग ट्राई करनी है हटके, उन सब के लिए आज की ये रेसिपी है। आज जो अंडा करी बनाएंगे उसमें अंडे के अंदर फ्लेवर्स भी होगी और अंडा करी कुछ अलग भी होगी, टेस्टी भी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। कढ़ाई में दो से तीन बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे, फिर हम इसमें एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। साथ में इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची खोल करके डालें इलायची को, और एक तेज़पत्ता डालेंगे। जीरा को क्रैकल हो जाने दें।
और तब हम इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे। फ्लेम को इस वक्त मैंने मीडियम पे रखा हुआ है। प्याज मैंने बारीक काट कर लिया है दो। दो प्याज को जितना हो सके उतना बारीक काट ले और प्याज को हमें लाइट गोल्डन कलर में आने तक भूनना है। बीच बीच में चलाते रहेंगे और प्याज को अच्छे से भून जाने दें। जब प्याज कुछ इस तरह से भून जाए तब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। मैंने यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है एक बड़ा चम्मच। अब इसे भी साथ में भूनेंगे जिससे अदरक लहसुन भी भून जाएगी और प्याज थोड़ी सी और निखर जाएगी। जब ये प्याज, अदरक, लहसुन सब कुछ अच्छे से भून जाए तब हम इसमें दो कटे हुए टमाटर डाल देंगे और फ्लेम को लो पे कर देंगे, क्योंकि टमाटर के बाद हम स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे और सारे पाउडर मसाले भी डाल देंगे। तो चलिए फ्लेम को लो पे करते हैं और सबसे पहले स्वादानुसार नमक डालें। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। दो छोटे चम्मच रेड चिल्ली पाउडर डाल रही हूँ, ये तीखा वाला है। तीखा कम खाते हैं तो कम भी कर सकते हैं। और मैं हमेशा एक छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर डालती हूँ, इससे अच्छी कलर आ जाती है। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। अब ये सारे मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। देखिए हमने ऑलरेडी नमक डाल दिए हैं तो टमाटर तो पक जाएगी, लेकिन जितना हमने पाउडर मसाले डाले हैं उसके लिए हमें थोड़ी सी पानी ऐड करना होगा, जिससे मसाले फूलेगी और अच्छे से पक जाएगी। तो हम इसमें थोड़ी सी पानी डाल देते हैं और एक बार अच्छे से मिला लेते हैं। फ्लेम को हम लो टू मीडियम पे रखेंगे और ये मसालों को अच्छे से पकने के लिए ढक करके तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देंगे, या फिर जितनी देर में मसाले पक जाए तब तक ढककर पकाए इसे। और देखिए जब ढक्कन हटाएँगे टमाटर काफ़ी अच्छे से पक चुकी है और तेल इसमें से अलग हो गई है। मसाले देखिए थोड़ी सी फूल सी गई है। अब हम अच्छे से चलाएँगे और चम्मच की पीछे वाले हिस्से से स्मैश करेंगे, जिससे कि टमाटर वगैरह सब कुछ ना स्मैश हो जाए अच्छे से, एक ग्रेवी हमारे पास रेडी हो। अब आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी सी दानेदार सी ग्रेवी बन चुकी है, इसमें कोई टमाटर प्याज के पीसेस नज़र नहीं आ रहे हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच चिकन मसाला। अच्छे से मिला ले इसे और मीडियम फ्लेम पे एक दो मिनट के लिए और भुनेंगे मसालों को। मसाले आप जितना अच्छे से भून कर लेंगे आपकी ग्रेवी उतनी ही टेस्टी बनेगी। और इस वाले अंडा करी में पहले हमें मसालों को, ग्रेवी को अच्छे से पका लेना है। तो यहाँ पर देखिए ये मसाले बहुत अच्छे से भून चुकी है। अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे। पानी आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ी सी पानी डालकर मिलाएं, कंसिस्टेंसी को चेक करें, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ी सी और पानी डालें।
और इस वाली एग करी में करी यानी कि जो ग्रेवी है उसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं किया जाता है। वैसे कोई भी एग करी में ग्रेवी को पतला करते हैं तो अच्छा नहीं लगता है। और अभी ये ग्रेवी को हम लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक चलिए अंडे को रेडी करते हैं, क्योंकि हम ऑमलेट बनाने वाले हैं तो अंडे यहाँ पर फोड़ लेंगे। आपको जितनी ऑमलेट बनानी हो उस हिसाब से आप अंडे ले सकते हैं। मैं यहाँ पे चार से पाँच अंडे ले लूँगी। अब हम इसमें डाल देंगे सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक। नमक की क्वांटिटी कम ही रखें क्योंकि हम इसे करी में ऐड करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा नमक नहीं चाहिए। और चाहे तो आप इसमें प्याज टमाटर भी डाल सकते काट कर बारीक, लेकिन मैं नहीं डालूँगी। मैं सिर्फ इसमें बाद में थोड़ी सी लहसुन डालूँगी। तो नमक डालने के बाद एक बार अच्छे से फेंट लेते हैं। फिर हम इसमें बिल्कुल बारीक काट करके पाँच से छः लहसुन की कलियों को डाल देंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। मुझे इसमें बहुत ज़्यादा प्याज टमाटर नहीं पसंद है और थोड़ी सी हरी मिर्च आप ज़रूर डालें। और बस अच्छे से फेंट कर मिला लेंगे। अब चलिए इसकी ऑमलेट बनाते हैं। ऑमलेट बनाने के लिए मैंने एक पैन को गर्म करने के लिए रखा है। फ्लेम को लो पे रखिए और इसमें एक छोटी चम्मच तेल और थोड़ी सी बटर डालेंगे। बटर से टेस्ट और अच्छी आएगी। हमें तेल को ज़्यादा गर्म नहीं करनी है, नहीं तो ऑमलेट का कलर ब्राउन हो जाएगा, जो कि हमें नहीं चाहिए। और ऑमलेट का जो एग वाला बैटर डालने से पहले इसे ज़रूर फेंटे ताकि हर एक ऑमलेट के अंदर लहसुन और हरी मिर्च जाए। और थोड़ा-थोड़ा करके हम डालेंगे ताकि हम तीन से चार ऑमलेट इसमें से बना पाए। ऑमलेट को पतला ही रखें, बहुत ज़्यादा मोटा ना करें क्योंकि हम इसको रोल करने वाले हैं। और इसे पूरा पकने तक वेट ना करें, जब ये आधा पक जाएगा तभी इसे हमें रोल कर लेनी है। ऐसे करने से ये चिपक जाएगी और बहुत अच्छे से रोल हो जाएगी। इसीलिए आपको पतला ही रखना है ऑमलेट को, तभी आप अच्छे से रोल कर पाएंगे। और ये तो थोड़ी सी ब्राउन हो गई है, इससे हमें कम ही ब्राउन रखना है, इतना भी ज़्यादा ब्राउन नहीं करनी है, तभी ये बहुत सुंदर दिखेंगे और सॉफ्ट भी होंगे। ऐसे मैंने चार ऑमलेट बनाए थे, ये लास्ट वाली है। और देखिए ये कच्चा होगा तभी हमें इसे रोल कर लेना है, तभी ये बहुत सुंदर दिखेंगे और बहुत ही सॉफ्ट लगते हैं। दोस्तों अगर आप भी मेरी तरह एग लवर है, नई नई Egg Recipes ट्राई करना अच्छी लगती है, तो मैंने कई सारी Egg Recipes आप सबके साथ शेयर की है ऑलरेडी। अगर आपने मिस किया हो तो प्लेलिस्ट में Egg Recipes को आप ज़रूर चेक करें, जिसमें कई सारी Egg Recipes आपको मिलेगी और कुछ ना कुछ नया होगा हर एक रेसिपी में। तो देखिए यहाँ पर ऑमलेट्स बन चुके हैं, तो चलिए इनका पीसेस बना लेते हैं। पीसेस कुछ इस तरीके से हम रखेंगे, ना बड़ा ना छोटा।
और ये देखिए कितनी सॉफ्ट है। दोस्तों बीच बीच में ग्रेवी को भी ज़रूर चेक करते रहे, ग्रेवी जलनी नहीं चाहिए। और एक चीज़ ध्यान रहे, आप अगर वेजिटेरियन हो, एग भी नहीं खाते हैं, तो आप इस रेसिपी को बेसन के साथ ट्राई कर सकते हैं, यानी कि बेसन का चीला या ऑमलेट बनाएँ और फिर सेम रेसिपी को फॉलो करें। चलिए ग्रेवी को चेक करते हैं। ऑमलेट्स तो रेडी हो चुके हैं, ग्रेवी भी रेडी है। देखिए तरी बिल्कुल ऊपर आ चुकी है, अच्छे से ग्रेवी पक चुकी है। मैंने बीच में एक बार ढक्कन हटाकर चला लिया था और ग्रेवी की कंसिस्टेंसी हमें जैसे चाहिए बिल्कुल वैसे ही बनी है। बस ये तेज़पत्ता और बड़ी इलायची यानी कि खड़े मसालों को हटा देंगे क्योंकि अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। और इसमें डाल देंगे कटी हुई धनिया पत्ता क्योंकि हम इस ग्रेवी में अभी ऑमलेट्स नहीं डालने वाले हैं। इन केस देखिए, पहले आप खाना बनाकर रखते हो, जब सर्व करनी होती है, अगर आपको गर्म करनी होगी तो ऑमलेट जो है वो सॉगी हो जाएँगे, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएँगे और खुल जाएँगे ग्रेवी में। पहले से ग्रेवी में ऑमलेट डालकर रखते हैं तो बहुत ज़्यादा गीला सा लगता है, अच्छा नहीं लगता है। आप ग्रेवी रेडी करके रखिए, गरम गरम ग्रेवी को थाली में डालिए या फिर प्लेट में डालिए, फिर ऊपर से ऑमलेट्स को रखिए क्योंकि ऑमलेट्स जो है विद इन अ सेकेंड ग्रेवी को पी जाते हैं, तो आपको टेंशन नहीं है कि ग्रेवी अलग लगेगी, ऑमलेट्स अलग टेस्ट करेंगी। ऐसे सर्व करेंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगेंगे और जिनको आप सर्व करेंगे उन्हें भी बहुत अच्छी लगेगी। आप अभी देख सकते हैं मैंने अभी अभी रखा और ये किस तरीके से ग्रेवी को पी गई।
तो मेरे कहने पे एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए अब हम बनाते हैं हमारी फोर्थ एग करी, जो कि है एग मलाई करी। ये भी बहुत ही डिफरेंट और टेस्टी बनती है। तो शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। दोस्तों, इस रेसिपी के लिए हो सके तो कोई भी एक गहरा सा बर्तन ले, जैसे कोई भगोना हो या फिर कुकर। मैंने कुकर लिया है और गहरा बर्तन क्यों चाहिए वो आगे आप समझ जाएँगे। मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप तेल लिया है। तेल गर्म होने पे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। अब इसमें सात उबले हुए अंडे डालकर अंडों को बढ़िया से गोल्डन कलर में आने तक फ्राई करेंगे। अंडों को मैंने पहले ही उबाल कर ठंडा करके छिलका हटाकर कट लगाकर रख दिया था। अंडे फ्राई हो गए हैं, चलिए इन्हें निकाल लेते हैं और जो ये बची हुई तेल है इसी में हम ग्रेवी बनाएँगे। तो अब मैं ले रही हूँ एक छोटी चम्मच जीरा, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पत्ता। सभी चीज़ों का अच्छे से तड़का लगाएँगे, यानी कि खड़े मसालों को कुछ सेकंड्स के लिए भून ले। और जब खड़े मसाले अच्छी तरीके से भून जाए तब इसमें प्याज का पेस्ट डालें। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज को पीस कर पेस्ट बनाकर रखा है। प्याज का पेस्ट डालते वक्त फ्लेम को लो पे रखें क्योंकि बहुत तेल उछलने लगती है और प्याज के पेस्ट को अच्छे गोल्डन कलर में आने तक भुने। जब तक प्याज भून रही है मैं यहाँ पर आपको बता देती हूँ हमें आगे क्या चाहिए। मैंने आधा कप दही लिया है फ्रेश वाली, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटी चम्मच देगी मिर्च पाउडर, दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर। दही के साथ सभी पाउडर मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे।
दही को इस तरीके से मसालों के साथ मिक्स करके लेने से दही ग्रेवी में नहीं फटती है। और देखिए यहाँ पर प्याज का जो पेस्ट है बढ़िया से फ्राई होकर अच्छे से गोल्डन कलर की हो गई है। अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं दो छोटे चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। और ये अदरक लहसुन के पेस्ट को भी थोड़ी देर हम भून लेंगे प्याज के पेस्ट के साथ। ध्यान रहे दोस्तों, यहाँ पर प्याज का पेस्ट जो है अच्छे से ऑलरेडी भून गया है, तो ऐसा ना हो कि प्याज का पेस्ट जल जाए, इसीलिए कंटिन्यूसली चलाते रहे और लो फ्लेम पे ही भुने। दोस्तों याद है मैंने आपको कहा था थोड़ी गहरी बर्तन ले और थोड़ी हैवी तले वाली बर्तन हो तो बेस्ट रिजल्ट आएगी। मैंने इसीलिए कहा था दोस्तों, देखिए प्याज का जब आप पेस्ट बनाकर तेल में डालते हैं तेल उछलता है, फिर किचन प्लेटफॉर्म पे तेल गिरेगा, आप क्लीन करेंगे, इससे अच्छा गहरी बर्तन ले। दूसरा, अगर हैवी तले वाली बर्तन होगी तो प्याज का पेस्ट जो है वो तले पे चिपकती नहीं है, अच्छे से भून जाती है। तो यही रीज़न था कि मैंने ये कुक कर लिया है। अब इसमें मैं दही और मसालों का पेस्ट डाल रही हूँ जो हमने ऑलरेडी मिक्स करके रखा है, और उसी बर्तन में मैंने थोड़े से पानी लेकर डाल दिया है। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये मसालों को लो फ्लेम पे पकाएँगे। देख सकते हैं दही मिक्स हो गई है, फटने का कोई चांस नहीं क्योंकि ये मसालों के साथ ऑलरेडी हमने मिक्स करके डाला है। अब जब तक दही पक रही है तब तक एक मिक्सर जार में मैं ले रही हूँ दस भीगे हुए काजू, एक बड़ा चम्मच खसखस। दोनों को मैंने भिगो कर रखा था, उसी पानी के साथ मैंने डाल दिया है और इसे पीस कर एक स्मूथ सा पेस्ट बनाएँगे। इससे हमारी एग मलाई मसाले में बहुत ही अच्छी टेक्सचर आएगी, ग्रेवी को गाढ़ा करेगा, टेस्ट बहुत अच्छा देगा ये। तो यहाँ पर हमारा दही और सारे मसाले अच्छे से भून कर दानेदार की टेक्सचर की हो गई है। तेल इसमें से अलग हो गया है, देगी मिर्च की वजह से बहुत ही सुंदर इसमें कलर आया है। अब मैंने फ्लेम को लो पे किया है, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ काजू और खसखस का पेस्ट। अच्छे से मिक्स करेंगे दोस्तों। जैसे ही आप ये पेस्ट डालेंगे, ये पेस्ट भी ऐसा है ना, ये तुरंत तले पे चिपकती है काजू का पेस्ट, इसीलिए आपको कंटिन्यूसली चलाते रहना है। और ये पेस्ट डालने के बाद आप देखेंगे ग्रेवी का कलर थोड़ी सी लाइट होगी और ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी, बिल्कुल मलाईदार ग्रेवी होगी। ये आप देखिए। अब इसमें डाल दिए स्वाद अनुसार नमक और अच्छे से मिक्स करते हुए चलाते हुए लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए जस्ट इस ग्रेवी को हम और पकाएँगे। फिर हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। दोस्तों ये एग मलाई मसाला है तो इसे करी टाइप की बनाने की कोशिश ना करें, जस्ट आधा कप जितना इसमें पानी डालें, इससे ज़्यादा नहीं। मैंने उसी मिक्सर जार में पानी लेकर डाला है जिसमें हमने काजू और खसखस को पीस लिया था। दोस्तों आधा कप पानी डालने के बाद इस तरीके से मिक्स करके चेक करें, अगर कंसिस्टेंसी बहुत गाढ़ी लग रही है, पानी की ज़रूरत है, थोड़ी सी और पानी आप डाल सकते हैं, लेकिन मुझे कंसिस्टेंसी परफेक्ट लग रही है, मैं और पानी नहीं डालूंगी।
ग्रेवी में उबाल आ चुकी है, अब हम इसमें फ्राई करके रखे हुए अंडे डाल देंगे। दोस्तों, ये ग्रेवी में उबाल आए तब भी आप अंडे डालें, इससे पहले ना डालें। अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए अंडे को अभी पकानी है। दोस्तों, यहाँ पर अंडा मलाई मसाला नहीं तैयार हुआ है, इसमें कुछ स्पेशल और सीक्रेट इंग्रेडिएंट हम ऐड करेंगे, वो बाद में होगा। तो पहले इसे पका लेते हैं। जब अच्छे से पक जाएगी, आप देखेंगे ग्रेवी में से तेल अलग हो जाएगी, अंडे बढ़िया से पक जाएँगे। फिर हम इसमें एक छोटी चम्मच चिकन मसाला, एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी जो कि मलाई मसाले का जान है, और तीन हरी मिर्च स्लिट लगाकर डालेंगे और कुछ कटे हुए धनिया पत्ता। अब इसमें जाएगा दो बड़े चम्मच फ्रेश क्रीम या फिर मलाई को फेंट कर आप डाल सकते हैं। मैंने भी मलाई को फेंट करके डाला है। अब होती है हमारा अंडा मलाई मसाला रेडी। अच्छे से मिक्स करें। आप देखिए कितने डिलीशियस लग रही है, देखकर ही मुंह में से पानी आने लगा है, मतलब मैं बोल भी नहीं पा रही हूँ। दोस्तों ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। अब फ्लेम को ऑफ करके चलिए सर्व करते हैं।
तो दोस्तों ये चार अलग-अलग तरीके की Egg Recipes आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye and take care.